हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे चैनल KIDS HOME TUTORIALS में। आज की ट्यूटोरियल में हम पढ़ने वाले हैं दैट एंड दोज के बारे में। तो जिस तरह से हमने पहले दिस एंड दीज बच्चे को सिखाया, फिर सिखाएँगे दैट एंड दोज. तो यहाँ पर बच्चे को एक समझ में भी आ जाएगा कि हम दैट कब यूज़ करते हैं, दोज कब यूज़ करते हैं। बच्चे का जो कन्फ्यूजन होगा वो हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए, दैट और दोज सिखाने से पहले बच्चों को बताएँ कि दैट का मतलब होता है वह जब कोई ऑब्जेक्ट कहीं दूरी पर है, आपसे डिस्टेंस पर है, तो हम वहाँ दैट का यूज़ करते हैं। इसी प्रकार अगर कोई ऑब्जेक्ट डिस्टेंस पे है उसके लिए भी हम दोज का यूज़ करते हैं। पर अगर वो ऑब्जेक्ट अगर सिंगल है, लाइक एक ट्री है, तो आप इसको कहेंगे एक है, इसीलिए इसे कहेंगे दैट। और अगर कोई ऑब्जेक्ट वहाँ पर एक से ज़्यादा है, लाइक आप कितने ट्री हैं, टू ट्रीज़ हैं, तो इसे अब हम दैट नहीं कहेंगे, अब हम इसे कहेंगे दोज, क्योंकि ये एक से ज़्यादा है। जब डिस्टेंस पर कोई ऑब्जेक्ट वन है, एक ऑब्जेक्ट बताना है तो हम वहाँ दैट का यूज़ करते हैं, और जब एक से ज़्यादा ऑब्जेक्ट बताना है तो हम वहाँ दोज का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर बच्चे को हम पहले ही दिस दैट पढ़ा चुके होते हैं, तो उन्हें पता होता है कि जो है दैट के साथ इज़ का यूज़ होगा और दोज के साथ यूज़ होगा आर का। तो इस तरह से देख सकते हैं that is and those are. तो यहाँ होगा दैट इज ट्री, ये होगा दोज आर ट्रीज। अब बच्चा पूछेगा कि ट्रीज क्यों होगा, तो आपको बताना है कि जब कोई चीज़ वन से ज़्यादा होती है, यानी मोर होती है, मैनी होती है, तो वहाँ पर हम एस लगाते हैं। तो यहाँ होगा, जब कोई चीज़ मैनी होती है तो हम वहाँ लगाएँगे एस, तो ट्रीज़ हो जाएगा। ये वन है तो ट्री और वन से ज़्यादा है तो ट्रीज़। तो इस तरह से ये बच्चे को अगर आप पहले ही वन एंड मैनी सिखा देंगे, दिस एंड दैट सिखा देंगे, तो बच्चे को ये चीज़ें सीखने में, सेंटेंस फॉर्मेशन में बहुत ही आसानी होगी। तो ये सभी चीज़ें समझाने के बाद बच्चे को आप थोड़ी सी प्रैक्टिस करा देंगे तो वो बहुत अच्छे से समझ जाएगा। अब उसे प्रैक्टिकली पूछें कि जो सन है, सूरज, वो हमसे दूर है, तो उसको इंडिकेट करने के लिए आप क्या यूज़ करोगे, दैट यूज़ करोगे कि दोज यूज़ करोगे। अब उसे पता होगा कि सन एक ही है, तो इसीलिए हम जब सन को इंडिकेट करेंगे तो होगा दैट इज़ सन। और स्टार्स की बात करें अगर हम, तो स्टार की बात करें वो भी हमसे दूर है, तो उनके लिए हम क्या लगाएँगे, उनके लिए हम क्या यूज़ करेंगे, दैट यूज़ करेंगे कि दोज. तो बच्चे आपको बताएँगे कि दोज यूज़ करेंगे, दोज आर स्टार्स. तो इस तरह से बच्चों को आप प्रैक्टिकली अपने प्रैक्टिकल लाइफ से एग्जाम्पल लेके इस तरह से दैट एंड दोज समझा सकते हैं। और चाहें तो आप फिर उसको कुछ वर्कशीट प्रिपेयर करके उस पर प्रैक्टिस भी करा सकते हैं।
तो उसे ये that and those का कंसेप्ट क्लियर हो गया है। तो यहाँ पर अब मैं आपको बताती हूँ कि बच्चे को these and those कैसे सिखा देंगे अब। अब बच्चे को पता है जब कोई चीज़ हमारे पास होती है एक से ज़्यादा, अब ये जो these and those हैं वो जब मैनी ऑब्जेक्ट्स के लिए यूज़ करते हैं, ये आप बच्चे को बता दें कि जब मैनी ऑब्जेक्ट्स होंगे तब हम these and those का यूज़ करते हैं। अगर वो हमारे पास में हैं तो हम यूज़ करेंगे दीज़ का, और अगर वो हमसे दूर हैं तो हम यूज़ करते हैं दोज़ का। यहाँ पर सीधी सी बात है बच्चों, दीज़ के साथ भी आर लगेगा एंड those के साथ भी लगेगा आर. तो अब आपको सेंटेंस फॉर्मेशन सिखानी है these and those से, तो कैसा होगा, लाइक like, मेरे पास कुछ पेन है तो मैं कहूँगी these are pens. वहाँ पर कुछ पेड़ दिख रहे हैं मुझे, those are trees. अब जैसे कि ये फिंगर्स हैं तो कितनी फिंगर्स हैं, वन से ज़्यादा फिंगर्स हैं, तो क्या बोलेंगे इन्हें, these are fingers. अब इसी तरह आप दूर रखा कोई ऑब्जेक्ट पूछ सकते हैं या बुक्स दूर रखे हुए तो पूछ सकते हैं कि वो क्या है, तो वहाँ आप पूछ सकते हैं, कह सकते हैं those are books. तो इस तरह जो भी आप जहाँ बच्चे को पढ़ा रहे हैं वहाँ पे रखे ऑब्जेक्ट्स के हिसाब से आप सेंटेंस उससे फॉर्म करवा सकते हैं। अगर आपको पिक्चर्स ड्रॉ करना नहीं आता है तो आप इस तरह से भी बच्चे को सिखा सकते हैं। प्रैक्टिकली वो बिल्कुल सीखेगा, ज़रूरी नहीं है कि पिक्चर के थ्रू ही बच्चा सीख पाएगा। अगर आपके पास प्रैक्टिकली वहाँ ऑब्जेक्ट्स रखे हुए हैं तब भी बच्चा बहुत अच्छे से सीखेगा। मैं भी अपने बच्चे को ऐसे सिखाती हूँ। तो दोस्तों I hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, लगा है तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर लीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई टॉपिक के साथ। Thank you.